हम आज से एक नया सीरीज स्टार्ट करने वाले spring boot 3 के वर्जन से रिलेटेड टॉपिक के बारे में। ओके, इससे ऑलरेडी हम पहले स्प्रिंग बूट 2x के बारे वर्जन के बारे में हमने वीडियो बनाकर रखा है, लेकिन हम यहाँ सब spring boot 3 वर्जन के बारे में भी प्रैक्टिकली समझने की कोशिश करेंगे। तो इस पार्टिकुलर वीडियो हम जानेंगे कि कैसे हम Command Line Runner इंटरफेस को यूज कर सकते हैं और कब कर सकते हैं। मान चलिए कि आपको कोई एक लॉजिक जैसी एप्लीकेशन स्टार्ट हुआ और उस समय एग्जीक्यूट कराना है, अगर ऐसी कोई आपकी रिक्वायरमेंट है तो आप कैसे अचीव कर सकते हैं? तो with the help of command line runner interface, क्योंकि कमांड लाइन रनर इंटरफेस पास एक रन मेथड है, जैसे ही एप्लीकेशन स्टार्ट होता है वो मेथड एग्जीक्यूट होता है। अब एक कब सिनेरियो में कर सकते हैं, मान लीजिए कोई स्क्रिप्ट आपको रन कराना है, कोई ईमेल सेंड कराना है, कोई मैसेज सेंड करना है, ओके, डाटाबेस का कनेक्शन स्टेब्लिश कराना है, अगर ऐसा कोई आपका रिक्वायरमेंट है उस सिचुएशन में आप इस चीज़ को अचीव कर सकते हैं। ओके, और एक ही बार नहीं, इसको मल्टीपल क्लास में आप इस चीज़ को एक्सपेंड कर सकते हैं। कैसे? तो चलिए होल सिनेरियो को हम विद प्रैक्टिकली समझने की कोशिश करते हैं। ओके, तो सिंपली यहाँ से फाइल पे आएंगे, न्यू पे आएंगे, ओके, एंड यहाँ से स्प्रिंग स्टार्टअप प्रोजेक्ट पे हम सिंपली सेलेक्ट कर लेंगे। ओके, एंड यहाँ से हम दे देंगे simply 01 spring boot command line दे देंगे। ओके, और यहाँ टाइप में हम ग्रेड जगह पर हम मेवन लेंगे, पैकेजिंग जार रहेगा, जावा वर्जन हमारा एडजेक्टिव 16 रहेगा, और यहाँ पर सिंपली दे देंगे com.shyam.tech, ये हम यहाँ पर दे दिए। ओके, सेम इसी को कॉपी करते हैं और इसका पैकेजिंग नेम भी हम यही देंगे, com.shyam.tech कर देंगे। ओके, और सिंपली इसको नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे और यहाँ से अपने को जो स्प्रिंग बूट वर्जन है 3.2.2 अपने को यहाँ पर है। ओके, और यहाँ से आप इसको एक्सपेंड कर देखिए डिफरेंट डिफरेंट, लेकिन अपने को यही वाला लेना है। ओके, और यहाँ से अपने जो डिपेंडेंसी वो लेना है, एक ही सिंगल डिपेंडेंसी रहेगा, स्प्रिंग वेब करके लेना है ये वाली डिपेंडेंसी को, that's it. और यहाँ से सिंपली फिनिश पे क्लिक कर देना। और इस समय आपका जो सिस्टम है वो इंटरनेट से कनेक्ट होना मस्ट कंपलसरी है, क्योंकि इस ऑल the required जितने भी डिपेंडेंसी है उस सारे को इंटरनेट से डाउनलोड करने का काम करेगा। ओके, तो इस तरीके से यहाँ देखिए हमारा स्प्रिंग इंपोर्ट गेटिंग स्टार्टेड, ये भी 25% हुआ है, मेवन अपडेट कर रहा है, तो हम वेट करते हैं सक्सेसफुली हमारा ये बिल्ड हो जाए प्रोजेक्ट। Then इसको हम एक्सपेंड करेंगे और इसके यहाँ से एक्सपेंड करेंगे तो यहाँ पर pom.xml है और उसका होल स्ट्रक्चर कुछ इस तरीके से क्रिएट करता है मेवन, इसलिए मेवन को बोलते हैं बिल्ड टूल है, ये होल चीज़ अपने को बिल्ड करके सिंपली दे देता है। ओके, तो इसके अंदर सिंपली आएंगे, देखिए pom.xml के अंदर यहाँ पे हमारा जावा वर्जन जो 17 है बेसिकली। ओके, then आप स्प्रिंग बूट का वर्जन देखिएगा 3.2.2 है सिंपली। ओके, एंड then यहाँ देखिए एक dependency Spring Boot starter web वाला ही सिंपली हमने ऐड किया था, यही है। ओके, और यहाँ से src main.java package के अंदर आएगा com.shyam.tech के अंदर application.java, इसके अंदर स्प्रिंग बूट स्टार्टर वेब है। ओके, ये पर्टिकुलर। अब ये जो हमारा मेन क्लास है जिसकी होल से यहाँ एप्लीकेशन एग्जीक्यूशन होना स्टार्ट होता है। ओके, अब हम अब एक रनर पैकेज सेट करते हैं और वहाँ पर हम डिफरेंट डिफरेंट क्लास को क्रिएट करेंगे और देखेंगे कैसे हम कमांड लाइन इंटरफेस को हम यूज कर सकते हैं। ओके, तो सिंपली क्लास पर आते हैं और इसका नाम सिंपली देते हैं ईमेल सेंडर। ओके, और डॉट रनर पैकेज के अंदर हम सिंपली इसको रख देते हैं। ओके, जिसके स्टैंडर्ड मेंटेन्ड है। आप चाहते हैं कि कमांड लाइन इंटरफेस ऑटोमेटिकली इसमें इंप्लीमेंट हो, तो यहाँ पर क्या यूज करेंगे, ऐड पे क्लिक करेंगे और कमांड लाइन इंटरफेस को सेलेक्ट कर लेंगे। ओके, जैसे क्लास क्रिएट करेंगे देखिए यहाँ पर एक इस पर्टिकुलर क्लास को ये इंप्लीमेंट कर लेगा। अब इस चीज़ को जाते हैं जैसे ही हमारा एप्लीकेशन स्टार्ट होती है मेथड भी एग्जीक्यूट हुआ, इसके लिए इसको ऑब्जेक्ट स्प्रिंग कंटेनर क्रिएट करते हैं। इसके लिए यहाँ पर हम कंपोनेंट को यूज करेंगे। कंपोनेंट क्या indicate that annotated class is a component. Okay, इस पर्टिकुलर क्लास को जब हम कंपोनेंट मार्क कर दिए, जैसे हम क्लास कंपोनेंट मार्क करते हैं तो स्प्रिंग बीन आता है, उसकी क्लास को क्रिएट करके इस आईओसी के पास इसका ऑब्जेक्ट रख लेता है। ओके, अब देखिए यहाँ पर एक हम सिंपली एक मैसेज पास कर देते हैं system.out.println और यहाँ पर देखते हैं सिंपली पास करते हैं मैसेज सेंट, ये हमारा एक हो गया। ओके, इतना अपने को काम करना। अगेन एक दूसरा क्लास हम करते हैं यहाँ से क्रिएट, यहाँ पर न्यू पे आते हैं, क्लास पे आते हैं और इसको हम देते हैं सिंपली, वो हमारा था इसका हम देते हैं सिंपली मैसेज सेंडर, और इसमें भी हम चाहते हैं कमांड लाइन इंटरफेस ऐड हो जाए, तो यहाँ पर कमांड लाइन रन इंटरफेस है, इसको आप ना मिले तो आप इसको सर्च कर सकते हैं। ओके, ये हो गया। इसको भी एज ए कंपोनेंट मार्क कर देंगे, जिससे क्या होगा स्प्रिंग बूट इसका क्लास को क्रिएट कर देगा। ओके, then यहाँ से आएंगे और एक मैसेज पास कर देंगे system.out.println और यहाँ पर लिखेंगे मैसेज सेंट, ये हो गया। और इसमें हमने ईमेल सेंट हमको मैसेज पास करना है, ना कि मैसेज पास करना है। ओके, ईमेल सेंट, ये हो गया। अब इसी से हम डीबी कनेक्शन के लिए क्लास क्रिएट कर लेते हैं, तो यहाँ पर आते हैं न्यू पे, क्लास पे, और इसको देते हैं डीबी कनेक्शन। देखिए यहाँ पर हम उसको इम्प्लीमेंट करते हैं, यहाँ चाहे मैनुअली भी इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। आप लिखेंगे इम्प्लीमेंट और यहाँ पर देंगे command line runner interface. Then यहाँ से कहेगा वो मेथड को ओवरराइट करना पड़ेगा, मेथड को ओवरराइट कर दिए, इस पर्टिकुलर क्लास को एज ए कंपोनेंट मार्क कर देंगे, तो सिंपली कंपोनेंट मार्क कर दिए और यहाँ पे एक मैसेज सिंपली पास कर दिए system.out.println और यहाँ लिखेंगे डीबी कनेक्शन स्टैब्लिश कर देंगे सिंपली। इतना अपने को काम करना है, कंट्रोल सी से फॉर्मेट कर देंगे। ओके, अब इसे आते हैं एप्लीकेशन को रन करते हैं और देखिए तीनों जो मैसेज है ये अपने को मिलेगा मैसेज। ओके, तो यहाँ से एप्लीकेशन पे आते हैं सिंपली और इसको सबसे पहले जाते हैं एक पर्टिकुलर पोर्ट नंबर पे रन करें। ओके, तो वो भी हम डिफाइन कर सकते हैं। तो ये SRC वाले पैकेज इसके अंदर है एप्लीकेशन डॉट प्रॉपर्टीज के अंदर, और इसके अंदर सिंपली डिफाइन कर दिए सर्वर डॉट पोर्ट।
अब हम पोर्ट यहाँ पर यूज़ करना है अपने को, तो यहाँ पर ये दे दिया और यहाँ पर देते हैं 4 टाइम 8। चाहते हैं कि जो सर्वर चले जिसकी 4 टाइम 8 पोर्ट नंबर हो उस पर ये चलना चाहिए। ओके, तो यहाँ से आते हैं और राइट क्लिक करते हैं और चेक करते हैं क्या हमारा एप्लीकेशन किस पोर्ट पे रन हो रहा है, ये मैं आपको दिखाता हूँ और क्या अपने को आउटपुट मिल रहा है ये भी दिखा रहा हूँ। ओके, तो अगेन इसको हम एक्सप्लेन करते हैं। यहाँ पर देखिए message send, DB connection establish, email sent, अब ये हो गया। अब इस तरीके से देखिए, अब अगेन हम इस पर्टिकुलर को सर्वर को स्टार्ट करते हैं, स्टॉप करते हैं। देखिए किस पोर्ट नंबर पर स्टार्ट हुआ है। Started application started Tomcat started on port number 4 time 8 पे हुआ। अगेन हम इस सर्वर को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं क्या जो ये मैसेज है उसी सेम ऑर्डर में मिल रहा है। पहले क्या रहा है, मैसेज आ रहा है, फिर डीबी आ रहा है, ईमेल आ रहा है। ओके, तो इसको हम अगेन स्टॉप करते हैं। स्टॉप करने के बाद अगेन यहाँ से आते हैं, राइट क्लिक करते हैं, run as Spring Boot app पर हिट कर देते हैं। ओके, और वेट करते हैं अपने प्रोग्राम को रन होने के लिए। देखिए email send, message send, DB connection, different different order मारा। हम चाह रहे हैं इसकी ऑर्डर पहले ये एग्जीक्यूट होना चाहिए, पहले ये एग्जीक्यूट होना चाहिए, तो ये कैसे कर सकते हैं? तो चलिए इस चीज़ को अचीव करने की कोशिश करते हैं। तो हम चाहते हैं कि जो हमारा मेल वाला है वो पहले एग्जीक्यूट होना चाहिए, तो सिंपली यहाँ पर ये यूज कर लेंगे ऑर्डर एनोटेशन एक है, उसको यूज करेंगे, order annotation ORG Spring framework. हम चाहते हैं कि ईमेल वाला जो हमारा वो पहले एग्जीक्यूट होना चाहिए। ओके, हर सिचुएशन में ईमेल वाला पहले होना चाहिए एग्जीक्यूट। तो यहाँ से इसको हम स्टॉप करते हैं। ओके, अगेन आते हैं एप्लीकेशन वाले पास और यहाँ से एप्लीकेशन को स्टार्ट करते हैं और रन एज जावा प्रोग्राम पर हमने हिट कर दिया। अब चेक करते हैं क्या जो हमारा ईमेल वाला क्लास वो पहले एग्जीक्यूट होना। देखिए ईमेल सेंड, अब यहाँ पर क्या ईमेल पहले आ गया। अगेन हम स्टॉप करते हैं, ओके, और इसको बंद कर देते हैं। अगेन यहाँ से आते हैं, राइट क्लिक करते हैं, सर्वर को स्टॉप कर दिया, अगेन सर्वर स्टार्ट करते हैं और चेक करते हैं क्या ईमेल पहले एग्जीक्यूट हो रहा है कि नहीं। इस तरीके से हम अगर हमारे पास different of runner command line interface वाला क्लासेस अवेलेबल है वहाँ पे, तो हम चाहते हैं उसको नहीं पहले ये एग्जीक्यूट होना चाहिए, पहले ये होना, तो उसको भी हम मेंटेन कर सकते हैं विद the help of ये ऑर्डर एनोटेशन से। जो भी हम ऑर्डर पास करेंगे उस ऑर्डरिंग के बेसिस पर ये एग्जीक्यूट होगा। तो I hope आपको इस होल वीडियो में समझ आया होगा कि कैसे हम कमांड लाइन इंटरफेस से हेल्प से कोई भी लॉजिक को जैसे एप्लीकेशन स्टार्ट हुआ उसको एग्जीक्यूट करा सकते हैं। जैसे देखिए एप्लीकेशन स्टार्ट हुआ और ये सारे सारे लॉजिक एग्जीक्यूट हो गए। तो इसी तरीके से हम रियल टाइम में भी काम करते हैं कि अगर कोई चाहते हैं कि एप्लीकेशन जैसे ही स्टार्ट हुआ और ये पर्टिकुलर लॉजिक एग्जीक्यूट हो जाए, उसी तरह का हमारा रिक्वायरमेंट है, तो उस सिचुएशन में चीज़ को हम अचीव कर सकते थे। I hope आपको इस होल वीडियो का कॉन्सेप्ट समझ आया होगा।